नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 10 सितंबर, दिन रविवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बिहार शताब्दी कुष्ठ कल्याण योजना के तहत मिलती है इतनी आर्थिक सहायता। G20 में Bihar को मिल रही नई पहचान। राज्य के सदर अस्पतालों में अब शुरू होगी ये व्यवस्था। आधार और मोबाइल नंबर से जुड़ेंगे जमीन मकान। पाकिस्तान के खिलाफ भारत के प्लेइंग 11 में कट सकता है इस फ्लॉप खिलाड़ी का पत्ता। अब चलिए बढ़ते हैं Bihar के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Indian Coast Guard में 350 पदों के लिए निकली भर्ती। Indian Coast Guard की ओर से नाविक जनरल ड्यूटी, नाविक डोमेस्टिक ब्रांच और यांत्रिक के कुल 350 पदों के लिए भर्ती निकाली गई है। ऐसे में जो भी उम्मीदवार भारतीय तटरक्षक बल में शामिल होकर देश की सेवा करना चाहते हैं, वह भारतीय तटरक्षक बल की official website join Indian coast guard dot G O V dot in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 22 सितंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार को पदानुसार 10वीं, 12वीं फिजिक्स और मैथ्स विषयों के साथ 10वीं के साथ संबंधित क्षेत्र में डिप्लोमा आदि किया होना चाहिए। इसके अलावा उम्मीदवार की न्यूनतम आयु 18 वर्ष एवं अधिकतम आयु 22 वर्ष से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए अभ्यर्थी जारी किए गए अधिसूचना को देख सकते हैं। बिहार शताब्दी कुष्ठ कल्याण योजना के तहत मिलती है इतनी आर्थिक सहायता। Bihar सरकार के समाज कल्याण विभाग के द्वारा बिहार शताब्दी कुष्ठ कल्याण योजना के अंतर्गत विजिबल डिफॉर्मिटीज ग्रेड 2 के कुष्ठ रोगी को Bihar सरकार की ओर से प्रत्येक महीने सहायता राशि के रूप में कुछ पैसे दिए जाते हैं ताकि उनका जीवन थोड़ा आसान हो सके। बता दें कि Bihar सरकार के इस योजना का मुख्य उद्देश्य जीविकोपार्जन में असमर्थ कुष्ठ रोगियों को भिक्षावृत्ति से दूर करना है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस योजना के तहत Bihar सरकार के द्वारा कुष्ठ रोगी को आर्थिक सहायता के रूप में प्रति माह 1500 रुपए दिए जाते हैं। ऐसे में वे लोग जो इस योजना का लाभ उठाना चाहते हैं वह विहित प्रपत्र में अपना आवेदन प्रखंड के आरटीपीएस काउंटर पर जमा कर सकते हैं। इस योजना से जुड़ी अधिक जानकारी के लिए टोल फ्री नंबर 18003456262 पर संपर्क कर जानकारी प्राप्त किया जा सकता है। Bihari Pehchan में आज हम बात करेंगे मनीष तिवारी के बारे में। मनीष तिवारी एक भारतीय फिल्म निर्देशक और पटकथा लेखक हैं। उन्होंने इश्क और दिल, दोस्ती आदि फिल्मों का निर्देशन और लेखन किया है। उनकी शिक्षा कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी यूके और येल यूनिवर्सिटी यूएसए से हुई। मनीष ने रोम, नेपाल और भारत में संयुक्त राष्ट्र के खाद्य और कृषि संगठन के लिए काम किया है और भारत के आर्थिक और राजनीतिक साप्ताहिक में राजनीतिक पारिस्थितिकी से संबंधित लेख प्रकाशित किए हैं। उनका मोनोग्राफ शीर्षक भारत में सहभागी वन नीतियां और राजनीति झारखंड और पश्चिम बंगाल में संयुक्त वन प्रबंधन संस्थान एसगेट यूके द्वारा प्रकाशित किया गया था। हालांकि मनीष की प्राथमिक रुचि सिनेमा में है। वह कैम्ब्रिज में फिल्म सोसाइटी चलाते थे और उन्होंने दो feature length documentary film Ramnagar और लो मंथांग और कई लघु फिल्में बनाई हैं। दिल दोस्ती वगैरह मनीष तिवारी की पहली फीचर लेंथ फिल्म है।
जो उनकी मूल कहानी पर आधारित है। मनीष को दिल दोस्ती आदि के लिए आईफा और परसेप्ट के सलाम एक कॉमेडी पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ डेब्यू निर्देशक पुरस्कार के लिए नामांकित किया गया था। चिड़ियाखाना 2023 की भारतीय हिंदी भाषा की स्पोर्ट्स ड्रामा फिल्म है जो मनीष तिवारी द्वारा लिखित और निर्देशित है। जी बीस में Bihar को मिल रही नई पहचान। बीते दिन से जी बीस की शुरुआत हो चुकी है। बता दें कि इस जी बीस में Bihar को नई पहचान मिल रही है। दरअसल जी बीस में Bihar के कलाकारों की समृद्ध परंपरा और उनके अद्भुत कौशल को दुनिया भर के हस्त और शिल्प के जानकारों द्वारा सराहना मिल रहा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि दिल्ली के भारत मंडपम में लगाए गए क्राफ्ट बाजार में कई सारे ऐसे स्टॉल्स लगाए गए हैं जिससे Bihar के संस्कृतियों और कलाओं की छाप झलक रही है। मालूम हो कि इन स्टॉल्स में Bihar के भागलपुरी सिल्क, madhubani पेंटिंग, याचनी की मूर्ति समेत कई चीजों की प्रदर्शनी लगाई गई है और इसके साथ ही लोगों को इन हस्तशिल्प और हस्तकरघा की बारीकियों के बारे में भी जानकारी दी जा रही है। इन स्टॉल्स में लगे उत्पादों को खरीदने का अवसर जी बीस में दूसरे देशों से पहुंचे प्रतिनिधियों को भी मिलेगा। इस दिन से मिलेगी Bihar को 561 मेगावाट बिजली। मार्च 2024 से Bihar को 561 मेगावाट बिजली मिलनी शुरू हो जाएगी। दरअसल यह बिजली Bihar के बक्सर के चौसा थर्मल पावर प्लांट से मिलेगी, जहां बिजली उत्पादन की शुरुआत मार्च 2024 से होनी शुरू हो जाएगी। बता दें कि इससे कुल 1320 मेगावाट बिजली का उत्पादन होगा। वहीं आगे चलकर बिजली उत्पादन की क्षमता को बढ़ाकर 2000 मेगावाट तक करने की तैयारी है। इसको लेकर अधिकारियों के द्वारा इस बिजली घर का निर्माण अंतिम चरण में होने की बात कहते हुए साल के अंत तक उत्पादन का ट्रायल शुरू होने की उम्मीद लगाई गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस थर्मल पावर प्लांट का निर्माण सतलज जल विद्युत निगम के द्वारा करवाया जा रहा है। मालूम हो कि प्लांट में 660-660 मेगावाट के दो यूनिट बनाए जाएंगे, जिसकी पहली यूनिट के शुरू होने की उम्मीद इसी वित्तीय वर्ष से लगाई जा रही है। एक हजार दो सौ तिरासी एकड़ में बन रहे इस बिजली घर में 30% तक विदेशी कोयले का इस्तेमाल किया जाएगा। मालूम हो कि वर्तमान में इस योजना की लागत 10 करोड़ रुपए से अधिक की आंकी जा रही है। अब DM तय करेंगे कि राज्य में कब चलेंगे कोचिंग संस्थान। अब राज्य में सरकारी स्कूल, कॉलेज और शिक्षण संस्थान की अवधि में कोचिंग संस्थान का संचालन नहीं किया जाएगा। इसके साथ ही संस्थान यह भी सुनिश्चित करेंगे कि कोई भी सरकारी शिक्षक या गैर शिक्षक कर्मचारी किसी भी तरह से कोचिंग से न जुड़ा रहे। बता दें कि DM के पास यह शक्ति होगी कि वह कोचिंग संस्थानों के समय का निर्धारण करे। इसके अलावा छात्रों के शुल्क में कटौती भी जिलाधिकारी के द्वारा किया जा सकेगा। मालूम हो कि Bihar कोचिंग संस्थान नियमावली 2023 पर विधि और विधि विभाग की हरी झंडी मिल गई है। वहीं अब इसे लागू करने के लिए विभाग की ओर से इस प्रस्ताव को कैबिनेट में भेजने की तैयारी की जा रही है। फिलहाल इस प्रस्ताव को शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर को भेजा गया है, उसके बाद ही इसे कैबिनेट में भेजा जाएगा। बता, बता दें कि इस प्रस्ताव में यह भी कहा गया है कि संस्थान की प्रत्येक कक्षा का एरिया 300 वर्ग फुट होगा।
राज्य के सदर अस्पतालों में अब शुरू होगी ये व्यवस्था। जब से स्वास्थ्य विभाग की जिम्मेदारी Bihar के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के हाथों में सौंपी गई है, तब से उनके द्वारा आए दिन इस विभाग में नए नए जरूरी बदलाव किए जा रहे हैं। इसी कड़ी में अब तेजस्वी यादव के द्वारा एक और पहल की शुरुआत की गई है, जो अस्पतालों में मरीजों और उनके परिजनों को होने वाली समस्या से जुड़ी है। बता दें कि इसकी जानकारी तेजस्वी यादव के द्वारा एक वीडियो के माध्यम से दी गई है, जिसे आरजेडी की ओर से एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर पोस्ट किया गया है। इस वीडियो में तेजस्वी यादव के द्वारा बताया गया है कि राज्य के सभी सदर अस्पतालों में दुर्गा पूजा से पहले जीविका दीदी की रसोई चालू कर दी जाएगी, जिससे कि अस्पतालों में खाने पीने से जुड़ी होने वाली किसी भी समस्या का सामना मरीजों या उनके परिजनों को नहीं करना होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में कैबिनेट बैठक में यह फैसला लिया गया था कि जीविका दीदी की रसोई योजना के तहत मरीजों को फ्री में खाना दिया जाता, तो वहीं उनके परिजनों को कम से कम दाम में भोजन उपलब्ध करवाया जाता है। दीपावली व छठ में Bihar आना हुआ मुश्किल। दीपावली और छठ आने वाली है, ऐसे में वे सभी लोग जो Bihar से बाहर रहकर कमाते हैं, वे पर्व में अपने परिवार के साथ रहने के लिए वापस Bihar आना चाहते हैं, लेकिन ट्रेनों में टिकट न मिलने की वजह से इस बार लोगों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। मालूम हो कि महानगरों से Bihar आने वाली ट्रेनों में वेटिंग चल रही है। कई ट्रेनें तो ऐसी भी हैं जिनकी वेटिंग 300 के पार चली गई है। बता दें कि भागलपुर आने वाली ट्रेनों में एक दो तीन छह आठ डाउन विक्रमशिला एक्सप्रेस, दो दो चार शून्य छह गरीब रथ एक्सप्रेस, दो दो नौ चार सात सूरत भागलपुर एक्सप्रेस, तिनसुकिया एक्सप्रेस में वेटिंग 200 से ज्यादा है। हालांकि रेलवे की ओर से शुरू किए जाने वाले स्पेशल ट्रेन से लोगों को सुविधा मिल सकती है। इसके अलावा पर्व त्योहारों को देखते हुए विमान के किराए में भी काफी बढ़ोतरी हो गई है। राज्य में स्कूल से बच्चे तीन दिन तक रहेंगे एब्सेंट, प्रिंसिपल करेंगे नोटिस जारी। इन दिनों Bihar में शिक्षा व्यवस्था में सुधार लाने के लिए Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा कई जरूरी फरमान जारी किए जा रहे हैं, जिनमें से कई फरमान पर शिक्षकों के द्वारा विरोध भी जताया जा चुका है। वहीं अब के के पाठक की ओर से एक और फरमान जारी किया गया है, जिसकी जानकारी डीईओ को दे दी गई है। बता दें कि इस नए फरमान के तहत के के पाठक की ओर से कहा गया है कि वैसे बच्चे जो लगातार तीन दिन अपने क्लास में एब्सेंट रहते हैं, उन्हें स्कूल के प्रिंसिपल के द्वारा नोटिस जारी किया जाएगा। बता दें कि इससे पहले जारी किए गए आदेश में कहा गया था कि जो बच्चे पंद्रह दिन तक स्कूल नहीं आते हैं, उन छात्रों का नाम स्कूल से काट दिया जाए। स्कूलों में छात्रों की उपस्थिति बढ़ सके, इसको लेकर डीईओ और डीपीओ सभी बच्चों और उनके अभिभावकों से बात करेंगे। आधार और मोबाइल नंबर से जुड़ेंगे जमीन मकान। अब Bihar में जमीन व प्लॉट की कागजी मालिकाना हक रखने वाले व्यक्ति के आधार और मोबाइल नंबर जमीन मकान से जुड़ने अनिवार्य हो गए हैं। इसको लेकर भूमि एवं राजस्व विभाग के द्वारा दिए गए निर्देश के बाद राज्य के विभिन्न जिलों में यह काम शुरू हो गया है। बता दें कि इस कार्य को करने की ड्यूटी विभाग की ओर से राजस्व कर्मचारी को दी गई है।
मालूम हो कि अगर मालिकाना हक रखने वाले व्यक्ति का मोबाइल व आधार नंबर लिंक हो जाता है तो वह व्यक्ति घर बैठे अपनी प्रॉपर्टी से जुड़ी सारी जानकारी हासिल कर सकता है। इसके लिए उन्हें बस नगर निगम की वेबसाइट पर जाना होगा। वहीं इसके अलावा मालिकाना हक रखने वाले व्यक्ति की सहमति के बिना कोई प्रॉपर्टी की खरीद बिक्री भी नहीं की जा सकेगी और न ही अंचल स्तर पर इसका जमाबंदी कायम होगा। बता दें कि मृत व्यक्ति के नाम जमाबंदी होने पर उनके उत्तराधिकारी के आधार से लिंक होगा। मालूम हो कि लिंकिंग के लिए विभाग की ओर से तीन सुविधाएं लागू की जा रही हैं, जिनमें राजस्व कर्मचारी मोबाइल ऐप, जमाबंदी को बाईस भाषाओं में देखने की सुविधा और सभी जमाबंदियों की स्वैच्छिक आधार पर मोबाइल व आधार नंबर सीडिंग अभियान शामिल है। Bihar के पर्यटन में आज हम बात करेंगे वेणुवन के बारे में। वेणुवन एक कृत्रिम जंगल है जो Bihar के nalanda जिले में अधिसूचित क्षेत्र राजगीर में स्थित है। यह बांस का जंगल कभी राजकीय उद्यान हुआ करता था। वेणुवन को विश्व का पहला बौद्ध विहार होने का गौरव प्राप्त है। यह स्थान उस समय मगध के राजा बिंबिसार द्वारा भगवान बुद्ध को उपहार में दिए गए पहले स्थानों में से एक माना जाता है। इस स्थान को बिंबिसार द्वारा बुद्ध को पहली उपहार जगह माना जाता है, जो उस समय मगध के राजा बिंबिसार द्वारा बुद्ध को मिला था। बिंबिसार एक बार पास की सरस्वती नदी में स्नान करते समय देरी हो गई और राजगीर शहर का गेट राजा के लिए भी बंद कर दिया गया। राजा ने इस पास के बगीचे में बुद्ध की संगत में रात बिताई और इस तरह यह स्थान भक्तों के लिए महत्वपूर्ण है। वहाँ एक बड़ी कृत्रिम झील और एक बुद्ध मूर्तिकला जापानी द्वारा निर्मित झील के बगल में समर्पित है, जहाँ एक शांतिपूर्ण वातावरण का आनंद उठा सकते हैं। अब वेणुवन के ही परिसर में एक नव वेणुवन विहार का निर्माण कराया गया है। यहाँ एक विशाल बुद्ध प्रतिमा भी लगी है। कक्षा एक से बारहवीं तक के छात्र छात्राओं को इन योजनाओं का लाभ देगी सरकार। राज्य के सरकारी स्कूल में कक्षा एक से बारहवीं तक में पढ़ने वाले छात्र छात्राओं को Bihar सरकार के द्वारा विभिन्न योजनाओं का लाभ देने के लिए विभाग के द्वारा 30 सितंबर तक सभी जिलों के जिला शिक्षा पदाधिकारियों एवं जिला कार्यक्रम पदाधिकारियों को राज्य के सभी सरकारी स्कूलों में पढ़ रहे छात्र छात्राओं और उनसे संबंधित आंकड़ों की एंट्री मेधा सॉफ्ट पोर्टल पर करने का निर्देश दिया गया है। मालूम हो कि इन योजनाओं का लाभ उन्हीं विद्यार्थियों को मिलेगा जिनकी उपस्थिति 30 सितंबर तक कक्षा में पचहत्तर प्रतिशत होगी। ऐसे में पचहत्तर प्रतिशत उपस्थिति वाले छात्र छात्राओं के नाम के सामने यस एवं बाकी के नाम के सामने नो की टिक लगाने के बाद उसके दो प्रिंट आउट निकालकर एक प्रति विद्यालय में रखी जाएगी, तो वहीं दूसरी प्रति माध्यमिक शिक्षा के जिला कार्यक्रम पदाधिकारी को उपलब्ध करवाई जाएगी, जो 5 अक्टूबर तक उसे सत्यापित करते हुए योजना लेखा के जिला कार्यक्रम पदाधिकारी को अग्रसारित करेंगे और फिर डिजिटल हस्ताक्षर के माध्यम से योजना लेखा के जिला कार्यक्रम पदाधिकारी 10 अक्टूबर तक अनुमोदित करेंगे। उसके बाद मुख्यालय स्तर से डीबीटी के तहत छात्र छात्राओं के खाते में राशि अंतरित की जाएगी। राज्य के सरकारी आईटीआई में प्लेसमेंट सेल गठित। राज्य भर के सरकारी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान यानी कि आईटीआई में पढ़ने वाले छात्रों को देश विदेश में नौकरी मिल सके, इसके लिए प्लेसमेंट सेल का गठन किया गया है, जो कि राज्य के सभी सरकारी आईटीआई में किया गया है। बता दें कि इन प्लेसमेंट सेल को श्रम संसाधन विभाग के द्वारा छात्रों को बेहतर प्लेसमेंट दिलवाने के लिए देश के सभी बड़ी कंपनियों और विदेशों में रोजगार के अवसर तलाशने के निर्देश दिए गए हैं।
ऐसे में विभाग के द्वारा दिए गए दिशा निर्देश के अनुसार प्लेसमेंट सेल के अधिकारियों के द्वारा दूसरे राज्यों से पत्राचार भी शुरू कर दिया गया है ताकि छात्रों को बेहतर प्लेसमेंट मिल सके। बता दें कि इसके पहले चरण के तहत अधिकारियों के द्वारा मुंबई, बेंगलुरु, दिल्ली, पंजाब, कोलकाता और मध्य प्रदेश से पत्राचार शुरू किया गया है। इसके बाद बाकी राज्यों में दूसरे चरण के तहत पत्राचार की शुरुआत की जाएगी। Bettiah में 11 सितंबर को बेरोजगार मेले का आयोजन। अगर आप भी बेरोजगार हैं और रोजगार की तलाश में हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि 11 सितंबर 2023 को श्रम संसाधन विभाग के द्वारा Bihar के Bettiah जिले के बघा दो प्रखंड के हरनाटांड कौशल विकास केंद्र के प्रांगण में रोजगार मेला का आयोजन करने वाला है, जो कि जिला नियोजनालय के तत्वावधान में आयोजित किया जाएगा। ऐसे में इच्छुक उम्मीदवार जो इस रोजगार मेला में भाग लेना चाहते हैं वह आयोजन स्थल पर सुबह ग्यारह बजे से शाम चार बजे तक पहुंचकर नौकरी के विषय में जानकारी प्राप्त कर अपना आवेदन और बायोडाटा जमा कर सकते हैं। हालांकि इससे पहले उम्मीदवारों को एनसीएस पोर्टल पर निबंधन कराना अनिवार्य होगा। इसकी सुविधा आयोजन स्थल पर भी उम्मीदवारों को उपलब्ध करवाई जाएगी। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए अभ्यर्थी जिला नियोजनालय में दूरभाष संख्या शून्य छह दो पाँच चार दो नौ पाँच सात तीन सात पर कॉल कर हेल्प सेंटर से संपर्क कर सकते हैं। बांका में विदेशी शराब के साथ तस्कर गिरफ्तार। Bihar में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, इससे तो हम सभी वाकिफ है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन हमें शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से जीतोड़ कोशिश की जा रही, लेकिन इसके बावजूद भी इन मामलों में कुछ खास कमी देखने को नहीं मिल रही। उल्टा शराब तस्करों के द्वारा तस्करी के लिए आए दिन नए नए तरीकों का निजात किया जा रहा। बता दें कि ताजा मामला Bihar के बांका के भलजोड़ चेक पोस्ट का है, जहां गुप्त सूचना के आधार पर अवर निरीक्षक मद्य निषेध विनीता भारती के नेतृत्व में देवघर की ओर से भागलपुर की ओर जा रहे वाहन से सब्जी के कैरेट्स में छुपाया गया शराब बरामद किया गया है। बता दें कि बरामद शराब में कुल बोतलों की संख्या 4020 है। इस दौरान पुलिस के द्वारा तस्कर की भी गिरफ्तारी की गई है, जिसकी पहचान शशि भूषण मंडल के रूप में की गई है। फिलहाल तस्कर के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया गया है। Bihar के कई जिलों में बारिश को लेकर अलर्ट। Bihar में मौसम का मिजाज बदला बदला सा है। प्रदेश के अलग अलग हिस्सों में बारिश जैसे हालात हैं। प्रदेश में बादलों की आवाजाही से गर्मी और उमस बनी हुई है, जिससे लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा। पिछले कुछ दिनों से हो रही बारिश और आसमान में बादल छाए रहने के कारण तापमान में थोड़ी गिरावट दर्ज की गई है, जिससे लोगों को राहत मिली है। ऐसे में अगर हम आज के मौसम की बात करें तो मौसम विभाग के द्वारा जारी किए गए पूर्वानुमान के अनुसार आज राज्य के उत्तर पश्चिम और दक्षिण पश्चिम भाग के जिलों के एक या दो स्थानों में वज्रपात के साथ मेघगर्जन होने की संभावना जताई गई है। वहीं अगर कल यानी कि 11 सितंबर के मौसम की बात करें तो मौसम विभाग के द्वारा कल को लेकर कोई अलर्ट जारी नहीं किया गया है। बता दें कि राज्य में 13 सितंबर तक मौसम विभाग की ओर से बारिश को लेकर कोई अलर्ट जारी नहीं किया गया है। पीएफआई टेरर मॉड्यूल मामले का आरोपी रियाज मारूफ गिरफ्तार। बीते दिन एसपी कांतेश मिश्रा के निर्देश पर चकिया थाना की पुलिस के द्वारा गुप्त सूचना के आधार पर पीएफआई टेरर मॉड्यूल मामले के वांछित एक आरोपी रियाज मारूफ उर्फ बबलू को सुभाष चौक से गिरफ्तार कर लिया गया है। इस बारे में एसपी के द्वारा पुष्टि कर दी गई है। बता दें कि रियाज मारूफ का नाम फुलवारी शरीफ टेरर मॉड्यूल के खुलासे के बाद आया था। मालूम हो कि फिलहाल पुलिस के द्वारा रियाज फारूक से गुप्त जगह पर रखकर पूछताछ की जा रही है और उसकी निशानदेही पर छापेमारी चल रही है। रियाज के गिरफ्तारी की जानकारी एनआईए और एटीएस के अलावा अन्य एजेंसियों को भी दे दी गई है। मोतिहारी पुलिस इसकी गिरफ्तारी को एक बड़ी कामयाबी मान रही है। भारत वर्सेस इंडिया की बहस के बीच पंकज त्रिपाठी ने कही दिल जीतने वाली बात। हाल ही में जी बीस के डिनर इनविटेशन के कार्ड पर प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की जगह प्रेसिडेंट ऑफ भारत लिखा होने के कारण सियासी गलियारों में बयानबाजी का दौर चल रहा था। इसी बीच अब Bihar के लाल और बॉलीवुड के जाने माने एक्टर पंकज त्रिपाठी के द्वारा हिंदी भाषा को लेकर एक ऐसी बात कही गई है जिससे उन्होंने सभी का दिल जीत लिया है। दरअसल जब पंकज त्रिपाठी से पूछा गया कि स्क्रिप्ट में भाषा को लेकर कोई परेशानी आती है, इस पर उन्होंने जवाब देते हुए कहा कि फिल्म में मुझे स्क्रिप्ट देवनागरी में मिली थी क्योंकि देवनागरी मैं याद कर लेता हूं और रोमन में मुझे मुश्किल होती है। हिंदी सिनेमा का हिस्सा है, हिंदी हार्टलैंड से आते हैं, हम हिंदी ही खाते हैं, हिंदी ही पीते हैं, हिंदी ही बिछाते हैं। बाकी अन्य भाषाओं से भी उतना ही प्यार है, उतना ही सम्मान है, कोई भी भाषा हो, लेकिन हिंदी हमारी भाषा है। वहीं पंकज त्रिपाठी का यह प्यार जवाब लोगों को काफी पसंद आ रहा है। पंकज त्रिपाठी का यह वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है और इसे लोगों के द्वारा भी खूब पसंद किया जा रहा। राज्यपाल Rajendra Vishwanath Arlekar ने किया vaishali भ्रमण। बीते दिन Bihar के राज्यपाल Rajendra Vishwanath Arlekar vaishali पहुंचे, जहां उन्होंने vaishali के विभिन्न स्थलों का भ्रमण किया। उन्होंने vaishali में लगभग चार घंटे तक समय बिताया और vaishali के ऐतिहासिक महत्व के धरोहरों को जाना। बता दें कि इस दौरान राज्यपाल ने vaishali के चतुर्मुखी महादेव मंदिर का दर्शन किया। इसके अलावा उन्होंने भगवान बुद्ध एवं vaishali गढ़ में उत्खनन से प्राप्त सामग्रियों से संबंधित संग्रहालय, अभिषेक पुष्करणी झील, अस्थि कलश स्तूप, चतुर्मुखी महादेव मंदिर, अशोक स्तंभ, जैन मंदिर, चौमुखी महादेव मंदिर तथा राजा विशाल का गढ़ आदि स्थलों का भी भ्रमण किया और वहां की स्थिति का जायजा लिया। राज्यपाल ने vaishali और muzaffarpur की सीमा पर स्थित अशोक स्तंभ को भी राज्यपाल ने देखा। इस दौरान राज्यपाल को चतुर्मुखी महादेव मंदिर की कमेटी के द्वारा अंग वस्त्र देकर सम्मानित किया गया। पाकिस्तान के खिलाफ भारत के प्लेइंग इलेवन में कट सकता है इस फ्लॉप खिलाड़ी का पत्ता। आज रविवार को भारत और पाकिस्तान के बीच एशिया कप 2023 के सुपर चार का महामुकाबला श्रीलंका के कोलंबो शहर में दोपहर तीन बजे से खेला जाना है। ऐसे में आज के होने वाले इस मैच में भारतीय टीम के कप्तान रोहित शर्मा टीम इंडिया की प्लेइंग इलेवन से एक खिलाड़ी को बाहर का रास्ता दिखा सकते हैं। बता दें कि आज खेले जाने वाले इस मैच में शुभमन गिल और कप्तान रोहित शर्मा ओपनिंग के लिए मैदान में उतरेंगे। वहीं नंबर तीन पर विराट कोहली उतरेंगे। नंबर चार पर श्रेयस अय्यर को मौका मिल सकता है। ईशान किशन को बतौर विकेटकीपर बल्लेबाज नंबर पांच पर उतारा जाएगा। नंबर छह पर टीम इंडिया के उपकप्तान हार्दिक पांड्या बतौर ऑलराउंडर प्लेइंग इलेवन में उतरेंगे, जबकि नंबर सात पर स्पिन ऑलराउंडर रविंद्र जडेजा बल्लेबाजी के लिए उतरेंगे। इसके अलावा स्पेशलिस्ट स्पिनर के तौर पर कुलदीप यादव को मौका मिलना तय है। तेज गेंदबाजों के लिए इस प्लेइंग इलेवन में मोहम्मद शमी, जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद सिराज को जगह दी जाएगी। तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह की वापसी से शार्दुल ठाकुर को प्लेइंग इलेवन में बाहर जाना होगा।
भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। आज ही के दिन 10 सितंबर सन 1935 में दून विद्यालय की स्थापना सतीश संजन दास द्वारा की गई थी, जो भारत के जाने माने निजी स्वतंत्र विद्यालयों में से एक है। संसद ने उन्नीस सौ छियासठ में पंजाब एवं हरियाणा के गठन को मंजूरी दी। इंडियन एयरलाइंस के बोइंग सात सौ सैंतीस विमान को उन्नीस सौ छिहत्तर में लाहौर से अपहरण हुआ। भारत अमेरिका रणनीतिक सहयोग को 2011 में इक्कीसवीं सदी के लिए महत्वपूर्ण और अपरिहार्य बताते हुए अमेरिकी राष्ट्रपति बराक ओबामा ने कहा कि दोनों देशों के बीच गहरे और व्यापक संबंध है, जिनका उद्देश्य एशिया और दुनिया में शांति और समृद्धि कायम करना है। रियो पैरा ओलंपिक में मरियप्पन थंगावेलु ने 2016 में स्वर्ण पदक और वरुण भाटी ने कांस्य पदक जीता। प्रसिद्ध भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी कुमार श्री रंजीत सिंह जी का जन्म अठारह सौ बहत्तर को हुआ था। भारतीय स्वतंत्रता सेनानी एवं उत्तर प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री गोविंद बल्लभ पंत का जन्म अठारह सौ सत्तासी को हुआ था। राष्ट्रवादी हिंदी सेवा और आर्य समाजी भवानी दयाल सन्यासी का जन्म अठारह सौ बानवे को हुआ था। प्रसिद्ध तेलुगु साहित्यकार विश्वनाथ सत्यनारायण का जन्म अठारह सौ पंचानवे को हुआ था। आधुनिक हिंदी कथा साहित्य की बहुचर्चित और सम्मानित लेखिका चित्रा मुदगल का जन्म उन्नीस सौ चौवालीस को हुआ था। भारत के जाने माने फिल्म निर्देशक अनुराग कश्यप का जन्म उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ। हिंदी के आधुनिक गद्यकारों में से एक राधिकारमण प्रसाद सिंह का जन्म अठारह सौ नब्बे में हुआ। भारतीय क्रांतिकारी जतेंद्रनाथ मुखर्जी का निधन उन्नीस सौ पंद्रह को हुआ था। बंगाल के लोकप्रिय उपन्यासकार सुकुमार राय का निधन उन्नीस सौ तेईस को हुआ था। वाइल्ड में आज हम बात करेंगे जवान रंजीत यादव के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे जवान रंजीत यादव के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने ट्वीट में लिखा है कि the wire इन ने दावा किया है कि शहीद बीएसएफ जवान रंजीत यादव के परिवार को कोई मुआवजा नहीं मिला है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि ये दावा फर्जी है। दिवंगत बीएसएफ जवान के परिवार को स्वर्ण जयंती सीमा प्रहरी कल्याण कवच योजना से सोलह लाख रुपए का मुआवजा मिला। संबंधित राज्य सरकार की योजनाओं से निकटतम परिजनों को मिलने वाले शेष मुआवजे तत्काल भुगतान के लिए पहले से ही प्रक्रिया में है। हेलो यूपीआई बोलकर भी हो सकेगा यूपीआई पेमेंट। मौजूदा समय में डिजिटल पेमेंट्स के लिए यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस का एक बेहद लोकप्रिय मोबाइल पेमेंट मेथड है। आए दिन इसमें नए नए फीचर्स जुड़ते जा रहे हैं। वहीं National Payments Corporation of India ने बुधवार को ग्लोबल फिनटेक फेस्ट में दो कन्वर्सेशनल पेमेंट की पहल शुरू की है, जिनका उद्देश्य यूजर्स के लिए सुविधा और पहुंच बढ़ाना है। हेलो यूपीआई यूजर्स को अपने स्मार्टफोन के साथ बातचीत में शामिल होकर पेमेंट करने की अनुमति देता है, चाहे वह रेस्टोरेंट बिल का बंटवारा करना हो, किसी मित्र को पैसे भेजना हो या यूटिलिटी बिल को भरना हो। एक आधिकारिक बयान में एनपीसीआई ने कहा, कन्वर्सेशनल यूपीआई पेमेंट की शुरुआत से यूजर्स अनुभव में वृद्धि होगी, जिससे वे हिंदी और अंग्रेजी में यूपीआई ऐप्स, टेलीकॉम कॉल और आईओटी डिवाइस के माध्यम से वॉइस एनेबल्ड यूपीआई पेमेंट करने में सक्षम होंगे। जल्द ही कई अन्य क्षेत्रीय भाषाओं में सुविधा मिलेगी। एनपीसीआई ने कहा, ग्राहक अपने स्मार्ट होम डिवाइस पर वॉइस कमांड के माध्यम से बिल फेच कर सकते हैं और पेमेंट कर सकते हैं और तुरंत वॉइस कंफर्मेशन प्राप्त कर सकते हैं।
सीबीएसई ने जारी किया दसवीं बारहवीं के लिए सैंपल पेपर। अगर आप भी उन छात्रों में से हैं जो केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी कि सीबीएसई की ओर से ली जाने वाली दसवीं और बारहवीं की परीक्षा में शामिल होना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बोर्ड की ओर से नया सैंपल पेपर जारी कर दिया गया है, जिसके जरिए छात्र खुद का आकलन कर सकते हैं। बता दें कि बोर्ड की ओर से जारी किए गए सैंपल पेपर को बोर्ड की आधिकारिक website H T T P S colon slash slash W W W dot C B S E dot G O V dot in slash के माध्यम से डाउनलोड छात्र कर सकते हैं। मालूम हो कि दसवीं और बारहवीं की परीक्षा की शुरुआत पंद्रह फरवरी दो हज़ार चौबीस से होने वाली है। इसके अलावा बोर्ड की ओर से दोनों कक्षाओं के लिए विषयवार मार्किंग स्कीम की भी घोषणा की गई है। मोदी बाइडन की जी बीस से पहले की मुलाकात का इन क्षेत्रों में होगा असर। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन और देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बीच द्विपक्षीय वार्ता की गई, जिसका असर भारत के कई क्षेत्रों में देखने को मिलेगा। बता दें कि इस वार्ता में दोनों देशों के द्वारा रिन्यूएबल इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट फंड बनाने पर सहमति जताई गई है। वहीं इसमें शुरुआती तौर पर दोनों देशों के द्वारा आधा आधा यानी कि पचास पचास करोड़ डॉलर का निवेश किया जाएगा। मालूम हो कि यह बैटरी स्टोरेज और ग्रीन टेक्नोलॉजी को बढ़ावा देने का काम करेगा। इसके अलावा यह सोलर पैनल, बैटरी इंफ्रास्ट्रक्चर इत्यादि की लागत को घटाने का भी काम करेगा, जिससे कि इलेक्ट्रिक गाड़ियों और बिजली की कीमत कम होने की उम्मीद जताई जा रही है। इसके अलावा अमेरिका की ओर से न्यूक्लियर एनर्जी में भी भारत का साथ दिया जाएगा, जिसमें नई टेक्नोलॉजी पर काम और उसकी टेस्टिंग शामिल है। इसके साथ ही दोनों देशों के द्वारा इलेक्ट्रिक वाहनों के लिए जरूरी सप्लाई चेन को बेहतर और डाइवर्सिफाई करने के लिए भी साथ मिलकर काम किया जाएगा। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, किस दिन अंतर्राष्ट्रीय पुलिस सहयोग दिवस मनाया गया? ऑप्शन ए चार सितंबर, ऑप्शन बी छह सितंबर, ऑप्शन सी सात सितंबर, ऑप्शन डी नौ सितंबर। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी सात सितंबर। अगला सवाल, हाल ही में टाटा स्टील शतरंज इंडिया महिला रैपिड टूर्नामेंट 2023 में कौन विजेता रही है? Option A Vantika Agrawal, option B Polina Shuvalova, option C Irina Krush, option D Divya Deshmukh. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी दिव्या देशमुख। अगला सवाल, हाल ही में कहां में विश्व की सबसे ऊंची नटराज प्रतिमा स्थापित की गई है? Option A New Delhi, option B Maharashtra, option C Chennai, option D Bangalore. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए नई दिल्ली। अगला सवाल, nalanda में स्थित बड़ा गांव का पता किसने लगाया? Option A R Brushfoot, option B Cunningham, option C Wheeler, option D Mackenzie.
इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी कनिंघम। अगला सवाल, पुरातत्ववेत्ता कनिंघम ने Bihar में निम्न में से किस चीज की खोज की? ऑप्शन ए केसरिया स्तूप, ऑप्शन बी लौरिया अरेराज का अशोक स्तंभ, ऑप्शन सी बसार के अवशेषों के आधार पर vaishali के प्राचीन स्थल, ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रंजीत सिंह, नुनू गोलू कुमार, मधुलता, मोहम्मद फहीम, रामचंद्र सिंह, इंद्रजीत पंडित, दीपक, मोहम्मद सकीर हुसैन, संजय पांडे, अतीक खान, सीमा देवी, अनवर करीम खान, कुश कुमार यादव, नरेश राम, राजकिशोर महतो, पी के पासवान। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार आज भारत और पाकिस्तान के बीच एशिया कप 2023 के सुपर चार के महामुकाबले में किस टीम का पलड़ा भारी है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।